नमस्कार, मैं हूँ हरप्रीत कौर और स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे इस सत्र में आप हमें देख रहे हैं ई-विद्या चानल नमबर 10 पर और आज हम हमारे क्लास 10 के स्टुडेंट्स के लिए लेकर आए हैं संस्कृत सब्जेक्ट पर एक टॉपिक जी हां आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सूक्त्य, पार्ट है आठ, संस्कृत है विश्य और अगर आपके हमारे questions हैं कुछ आपके questions आप हम से पूछना चाते हैं हमारे expert से पूछना चाते हैं तो आप हमें phone कर सकते हैं लेकिन सबसे पहले हम आपको बता दें कि आज हमारे इस session में इस सत्र में जो expert हमारे साथ हैं वो हैं Dr. Sangeetha Sharma जो है faculty of Sanskrit, Jamia Milia Islamia University, New Delhi से बहुत-बहुत स्वागत है माम आपका हमारे इस सत्र में जो भी हमारे viewers हैं जो हमारे faculty से question पूछना चाहते हैं अपने doubts को clear करना चाहते हैं तो हम आपको बता दें कि आप हमें phone कर सकते हैं और हमारा phone number है 8800400559 इसके अलावा आप अपने questions और अपनी queries हैं आपके feedback हैं suggestions हैं हमें email भी कर सकते हैं उसके लिए हमारा email id है dth.class10 at ciet.nic.in और इससे पहले कि हम अपने सत्र की शेरवात करें हम आपके साथ शेर करना चाहेंगे something very important. Yes, we are proud of the fact that India has assumed G20 presidency and will convene the G20 leader summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism. India's G20 presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play an important role by finding pragmatic global solutions for the well-being of all while manifesting the true spirit of Vasudev Kitumbakam. And on this very beautiful note हम शिरुवात करने जा रहे हैं आज के हमारे सत्र की. और माम मैं आप से जानना चाहूंगी कि आज का जो हमारा ये पार्ट है सूक्तिह इसमें हम क्या सीखने वाले हैं? सभी प्यारे बच्चों का स्वाधत है आज की कक्षा में. जैसे कि आपने पूछा कि ये पार्ट जो है वो किसके बारे में है या क्या खास है, तो सबसे पहले बच्चे ये जाने हैं कि सूक्तिया शब्द कर्द क्या होता है? शूक्तिया शब्द और फिर्टन का उ fertility को में है, दिख रही होगी इस बच्चों को क्या बच्चे ये बता सकते हैं कि कि किसकी पिचर है क्या वो इस पिचर को जानते हैं उन्होंने कभी इसके बारे में देखा सुना पड़ा है हो सकता है बहुत सारे विद्यारती इस विशे में जानते हों और कुछ विद्यारती इस विशे में अनभिग्य हों यह जो तस्वी बहुत बड़े कवी माने जाते हैं और उनका समय जो है वो ईसा पुर्व प्रथम शताब्दी के और उनका समय माना जाता है और उनका जो गरंत है उसका नाम is तुरुपुरण I think आपने सुना होगा उनका जो मतलब नाम या उनके बारे में आपने किसी अन्य विशय में जरूर पढ़ा होगा मुझे ऐसा लगता है और इन्होंने जो ग्रंथ लिखा वो इतना जादा महत्वपूर्ण है कि उसे तमिल का वेद भी कहा जाता है और वो ना केवल दक्षिन हारत के लिए पकी तो संपूर्ण भारत के लिए उनका गरंत और संथ हमारे भारत के लिए भूशन समाहल है तो उनका जो ग यथे हैं उसी के फुछ श्लोक हैं जो जिस पर हम यह पर चर्शा करने वाले हैं और उन श्वरों में किस प्रकार की अच्छे बातें कही गई हैं उन्हें समझने वाले हैं संस्कृत की व्याफरण के साथ तो अगर आप देखें पहला अगर आप देखते हैं तो देखते हैं कि कुछ शब्द जो हैं वो हरे में हैं और कुछ शब्द जो हैं गुलाबी में हैं वो सब संधी से संबंदित शब्द हैं और जो हरे ह हैं वो सारे जो शब्द हैं वो समास से समझ देते हैं तो बच्ट एक चीज का ध्यान रखें बहुत सारे शब्दों पर हम यह चर्चा करेंगे हो सकता है कुछ शब्द चूट भी जाएं यह जब आप बाद में भी चाहें तो जो शब्द हैं उनका पुनर अभ्यास कर सकते है रंगों को ध्यान में रखते हूए गुलाबी रंगे जो शब्द हैं वो संधी है और समास है इन दो व्याक्तरण की चीजों पर हम यहां पर ध्यान देंगे बाकी हम बहुत जादा स्ट्रेस न लेते हुए श्लोकों को समझेंगे कि श्लोक क्या कहते हैं उनका भाव क्या है तो पहला श्लोक क्या कहता है कि पिता यच्छती पुत्रायत बाल्ये विद्याधनम महत पिता स्यकिम तपस्ते पे इत्युक्तिस तर्ट कृतग्यदा पिता यच्छती पुत्रायत प वो विद्यारूपी धन कैसा है महान विद्यारूपी धन जो है वो देता है और उसके पिता क्या कहता है पितास ये किम तपस टेपे पिता क्या कहता है कि मैंने अपने पुत्र के लिए ऐसा क्या किया है मैं तो कुछ किया ही नहीं है मैंने तो कुछ अपने बच्चे के लिए ह जुब इसक MILK लेका्न मतलब कि जद आपके पेरिंड आप के लिए की यह है लेकिन जो पिता जो माता अपने बच्य को विद्यारूपी-मः धन देते हें वह बहुत ही Kunas तो होती है क्योंकि विद्या रूपी जो धने को इस श्लोप में विद्या का महत्तों बताया जा रहा है कि जो मातर पिता हमारे ले इतना काम करते हैं उसके बाद भी विनम्र रहते हैं इससे बड़ी क्रतग्यता कुछ हो नहीं सकती क्रतग्यता शब्द का मतलब होता है जब किसी पर कोई अच्छा काम करें और उसका क्रेडिट भी न लेना चाहें है ना जब आप उसके उपर एरोगेंसी या उस उस पर कोई अधिकार न जमाते हो आप कहें कि ठीक है मैं यह किया जब आप सोफ्ट रहते हैं जब आप अहंकार नहीं दिखाते हैं ऐसी सिचोवेशन हो और इसी तरीके से अगर आप देखते हैं तपस तेपर तो बड़ा अशान है तप जमा अखर विसर्ग संदी है तपके आगे विसर्ग था और वो जब विसर्ग संदी बहुत। संदी हो घ्रीयञा को तो चहुटा करने के लिए जब पड़े सचसरी व्यास किसमें शंदी प तो समसनम समास और संधी तो आप जानते हैं तो परणों के मेर को संधी कहते हैं तो इत्युक्ति में यन संधी है जैसे इती जमा उक्ति ही जो उक्ति ही है ताके आगे ती के आगे जो आधा सव है वो विसर्ग है तो इत्युक्ति ही ऐसा है तो इती जमा उक्ति ये तो हो गई यण संदी, अब आप देख रहे होंगे कि मैं इसको न हरा भी किया हुआ हैं, इसका मतलब है कि, इसमें कुछ कहई paar, वह भी है, क्या है, समाज भी है, क्रत्क चाहिए, तो समाज है, तत्ध्रत很好, उसकी शश्टि भख्ती एक वच्चन है मुस्की कृतक्यता मतलब उस पिता की कृतक्यता इस प्रकार का यहां पर आप शश्टि धत्पुरुष का प्रयोग देखते हैं और एक और आपको हरा दिख रहा होगा विद्या धनम, विद्या धनम मतलब विद्याही धन हो देखे धने का है, सबी जानते है, वी धिया है जैसे की आपकाते हुआत है, chyba हम Cult में मुझा अभणा पेछी है , तो यहां पर ड्राइश मतलब की वीध्या निए द्धन की अतरिक्त विद्धया नहीं है तो इस प्रकार से जो पितां संथान को विद्धया द्धन कते हैं और बुद्धा के इस कहते हैं कि मैंने क्या क्या आस एंको शलोब एक विद्धया को रख्षी नहीं बन рук भाव बता है कि सुमज़़ में कि कि हमारे हम समय की सीमा में बंत करते हैं तो हम आगे के शलोकों का भाव भाव तो समझेंगे, लेकिन हो सकता है क Acorn Hind आगी इजिंड है지만 लेकिन जिन संदी समासों को हम छोड़ेंगे उनको हम आगे आप उन्हें अपनी अध्यापक से, अपने साथिएं से चर्चा करेंगे और हम हमारी एंकर महुदया से भी कहेंगे कि हमारे साथ यहां पर सीखने पढ़ने और बचों के साथ बैठने में कुछ और आनंद की बात समझ में आए तो वो हमें जरूर हमारे साथ इन विश्वयों पर वो भी चर्चा करें जी जरूर माम बहुत ही अच्छा आपने टॉपेक लिया और मुझे काफी कुछ सीखने को मिल रहा है जी तो आप देखें यह दूसरा आपके पास श्लोक है वो कहता है अवक्रता यथा चित्ते तथा वाची भवेत यदी तदेवाहू महात्मानह समत्वमिती तत्यतह अवक् मतलत जो त्यड़ा मेड़ा नहीं हो मैं चाहूं तो इस के साथ को समास भी पता सकती हूं पर पहले मैं सोच भाव जो है वह पकडा दूँ आपको वैसे तो नए तत्दपुरुष समास है नवक्रता इती अवक्रता लेकिन पहले पहले भाव पकड़ते हैं अवक्रता यथा जिते अगर आपका जो दिमाग है ना उसमें तिड़ा पन नहीं हो स्मात्वत जिदे रॉचली हे और वैसे ही आपके भाद वो दिमान लोग जो हैं महान आत्माएं हैं महान विद्वान हैं वो क्या कहते हैं समत्व मितीतत या तो इस प्रकार की स्थिती को ही वो समत्व कहते हैं समत्व मतलब बच्चो समत्व बड़ी भारी सिचुवेशन है समत्व मतलब जहां पर माइंड जो है वो बैलेंस होता है माइन्ड बैलंस क्या होगा जो आपके माइन्ड में हो तो ही आपकी जुबान पर सपाट सपाट इसका मतलब भी नहीं कि मन में किसी के लिए बुरी चीज चल रही है और आप उसको की बूलें कि यह तो मैडम ने दिमाग और जुबान का कनेक्शन पताया था हमारा कनेक्शन तो सभी है तो हमारा समत्वम हो गया ऐसा नहीं यह मतलब सिन से नहीं पर अपने बात मुझा इस संत तुरुवलुवर हैं वो इसी लिए प्रसिद्ध हैं क्योंकि इनकी जो बाते हैं वह बड़ी सरल भाशा में बड़ी गहरी बात यह अपने लेखन में कह जाते हैं जो कि सामान में जन मानस के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है और जब आप मुझसे चर्च संदि निए यहां संत्त मिती में संयोग हुआ है समथ्व तर इत्री चोड़ का संथि बना दिया गया और अगर आप देखते हैं इसमें वी आपको शंदि दिख रही होगी जिसमें और उसके बाद संधी की गई जिसमें था डे व जमा आहु में क्या हुआ बेटा जहां पर जोड कर आपने बना दिया तदेवाहू जोती दिर्ध संधी के अंतरगत हुआ इसी प्रकार से मैंने आपको अवक्रता जो है वो तो बता दिया तो आपको भी ऐसा लगता होगा कि आगर आप आपका दिमाग और आपका मन जो है वो एक सर है तो ऐसी स्थिती में आपका जो जीवन है वो comparatively बड़ा सरल भी हो जाता है आगे कहते हैं कि त्यक्त्वा धर्म प्रदाम वाचम परुशाम यो अभ्युदी रहेद परित्यज्य फलं पक्वं भूंगते अपक्वं विमूडधी कि ता सुन्दर प्रए हो गया विमूरदी का विमूरदी शब्द जो है ना उसका मतलग यह समास है और अगर आप धर्मप्रदाम देखते हैं यह भी समास है और आप जो दो शब्द देख रहे हैं बड़े-बड़े इनमें संधी जो है वह आपको दिखाए देती है तो लिखा हुआ है त्यक्त्वा अप्रदाम वाचम परुशाम यो अभ्यू दे रहे अभ्यू दे रहे परित्यज फलम पक्वम भूंगते अपक्वम विमूरदी अच्छा एक बात बताईए आपके सामने ओप्शन हो मैं आपसे पूछ नहीं आपकर महुदाया अगर आपके सामने ओप्शन हो क्या पका फल ही खाना पसंद करूँगी फल खाना पसंद करूँगी यादर पका हुआ फल खास तोर पे पका कच्छे में से आप्शन मिले तू पका खाएंगी तो वो यह कहते हैं कि जो लोग धर्म प्रदावाचम धर्म को प्रदान करने वाली जो बात है उसको छोड़कर परुशा परुशाम मतलब कठोराम कठोर जो धर्म को देने वाली धर्म को समझाने वाली धर्म के ज्यान को देने वाली बानी को छोड़कर जो कड़वे वर्डू को अक्वाइर कर ले उसको बोले अभ्यूद अभ्यूदिरेत मतलब जो वदेत मतलब बोले कड़वे शब्दों को व उसको परित्य, उसको त्याग कर अपक्वम, अपक्वम मतलब जो पका हुआ नहीं है, जो बिना पका हुआ पल है, भूंते, वो बेवकूब जो है, वो बिना पके हुए पल को खाए, ऐसा होगा, अचा, यहां पर विमुडधी शब्द पर में चर्चा करना चाहूंगी, क्यो बहुत लंबी हो जाएगी, बाकी जो शब्द हैं, वो बच्चे खुद से भी देखते जाएं, विमुडधी सुन्दर शब्द है, विमुडधी यस्यसह, विमुडधी, जिसकी जो बुद्धी है वो विकृत हो, वह, ऐसा व्यक्ति विमुडधी, उल्टी दिमाग वाले को रखने वाले को बोलेंगे विमुडधी, अभी चौथा देखिए, चौथे शलोग में क्या कहते हैं, विद्ध्वान सेवा लोके अस्मिन, चक्षुस मंतह प्रकीरतिताह, अन्ये शाम वदने येतू, ते चक्षुर नामनी मते, तो बोलते हैं कि विद्ध्वान सेवा लोक विद्वता है, जिनमें ज्ञान हैं, उन्ही को चक्षु मंतह प्रकीरतिता, उन्ही को केवल चक्षु मंतह प्रकीरतिता, उन्ही को केवल विद्वान कहा जाएगा, उन्हें अक्षुल में नेत्रवान कहा जाएगा, अन्ये शाम वदने येतू, ते चक्षुर नामनी मते, और जिनके पास है ना केवल अगर विद्वान नहीं है वो अगर उनके पास बुद्धी नहीं है अगर उनके पास समझदारी नहीं है ऐसे लोगों को ही जिनके पास यह सफ है उनको कहा जाएगा कि वह उनके पास वास्तविक आंके हैं लेकिन जिनके पास विद्वता नहीं है ग्यान नहीं है ऐसे लोगों को बोला जाएगा कि शरीर पर आखे ही हैं मतलब इस श्लोक में वो विद्वता की महत्ता बता रहे हैं और वो ये बता रहे हैं कि कैसे आखों का होना important नहीं है जरूरी है कि एक व्यक्ति जो है वो ग्यान रूप पी आखों से संसार को देखे और समझे इस प्रकार से चलिए आगे जाते हैं वैसे विद्वान सेवा लोके समें सभी में संधी है विद्वान सेवां विसर णी है लोके में जो कि द्वारा जो कुछ भी कह दिया गया है और उसके द्वारा मतलब कि जिसने जो भी कह दिया जी यत्प्रोक्तम यह मतलब आपने कुछ कह दिया, कुछ मैंने कह दिया, है ना, उसका किसने क्या कहा, क्या नहीं कहा, उस तक्तु के अर्थ का, उस ग्यान को निर्ने करने वाला जो है ना, जो कर सकता हो, कर तुम शक्यों, जो उसके अर्थ को समझ सकता हो, समझा सकता हो, ऐसे ही व्यक्ति को या ऐ काया फिबेकि या आसी वुद्धि को विवेक युक्त बुध्धि कहा जा सकता है जो की जो कि 최िने कुछ कहा हो unseam में से जो तफ्त्त है उसमें जो सही और गलत निरने करने वाले को ही विबेकी कहा जा सकता है इस प्रकार का इसमें अर्ध है एक बार हमारे प्रकारेन परेईर न परिभूयते परिभूयते मतलब हारता नहीं है किसी के कबजे में नहीं आता सके न अपी प्रकारेन न वो किसी भी प्रकार से नहीं आता परेई परिभूयते दूसरों के किसमें नहीं आता दूसरे के कबजे में नहीं आता कौन नहीं आता बाग पटू बोलने में जो बिद्वान होता है, धैर्यवान, जिसके अंदर धैर्य होता है, मंत्री, इस प्रकार का मंत्री, जो की सभायाम, सभा में, अपी, सभा में होकर भी अकातर, अकातर बच्चों, अभी जो हम नए पत्पुरुष की चर्चा कर रहे थे, मतलब की, जो कातर मतलब द सामाने व्यक्ति, सामाने विद्यार्थी भी अगर बोलने में समझदार हो, जिसमें धीरता हो और निडर हो, ऐसा व्यक्ति भी कभी भी किसी के कबजे में नहीं आ सकता, मतलब वो अपने अपना पत कुछ से प्रदर्शित कर सकता है, आगे सात्वा और आटवा, दो श्लोग सात्वाश लोग कहता है, यह इच्छा चाते हैं और आपके साथ कुछ बुरा कभी भी ना हो, है ना, और हमेशा अच्छा होना चाहिए, अगर आपकी ऐसी इच्छा है, आत्मना मतलब मेरे लिए, यह इच्छती, जो इच्छा करता है, कि मेरे साथ अच्छा होना चाहिए, श्रेयह प्रभूतानी सुखानी चाहिए, और मेरे साथ हमेशा कल्यान कारी, सुखकारी ही होना चाहिए, नकुरियाद अहितम उसको नहीं करने चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, अहितम किसी का बुरा नहीं करना चाहिए, क्या बुरा के साथ बुरा नहीं करना चाहिए ये बड़ी सामने सी और बड़ी सिंपल सी बात है आठवा जो है उसका क्या भाव है आचारह प्रतमो धर्मः आचार जो है वो पहला धर्म है आचार मतलब सदाचार अच्छे तरीके से वेवार करना ये पहला धर्म है इत्यदत विदुशा आचार को प्राण से भी ज्यादा उसकी रक्षा विशेश रूप से करनी चाहिए तो इस प्रकार से अच्छे व्यवहार अच्छे आचार की यहां पर महत्ता बताई है मैंने बहुत जल्दी जल्दी आपको बताया और समास और संधियों को भी मैं बहुत इलाबरेट तो न किस प्रकार से हुई जी आपने बहुत अच्छे तरीके से समझाया माम और मैं तो कहूंगी कि संतिरुवलुवर जी की बातें आज भी कितनी रेलेवेंट हैं यह हमें पता चलता है कि उन्होंने कब लिखा था यह सूक्तियां उन्होंने लिखी थी और उस टाम के एंवार् आपने इतने अच्छे से सारे श्लोक एक्स्प्लेंड किये और इनके बारे में डीटेल से चरजा की वीवर्स हम आपको बता दें कि अपसे कुछी देर में आप जुडएंगे हमारे दूसरे सेशन में जिसमें टॉपिक रहेगा पॉलिनॉमियल्स वर क्लास 9 और इस सेशन क को रैप अप करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि NCERT की टेक्स्ट बुक्स देश भर में अवेलिबल हैं जी हां हमारे डिफरेंट सेल्स काउंटर हैं न्यू जैली, कॉलकता, एहमदबाद, घुवाटी, बैंगलूरू में और अगर आप चाहें तो इन सेल्स काउ से आप किताबें खरीज सकते हैं नहीं तो ओनलाइन ओर्डर भी प्लेस कर सकते हैं ncertbooks.ncert.gov.in पर और इन किताबें आपकी घर तक पहुंचेंगी फ्री ओफ कॉस्ट और साथी साथ आप इन किताबों की PDF वर्शन भी डाउनलोड कर सकते हैं e-patshala और दीक्षा एप से पर राप अप करती हूँ और आप जुड़े रहे हमारे साथ कुछी देर में आप सुनेंगे और देखेंगे हमारा दूसरा सत्र नमस्कार